Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की collective reading है और आज हमारा टॉपिक है वन साइडेड लव। सो अगर आप लोगों का वन साइडेड रिलेशनशिप है और आप जानना चाहते हैं कि वो भी आपसे प्यार करते हैं या नहीं, उनके दिल में भी आपके लिए फीलिंग्स हैं या नहीं, सो ये बिल्कुल आपकी रीडिंग है। वन साइडेड सिचुएशन के लिए है ये रीडिंग और बिल्कुल timeless है। जब भी आपकी नज़र से गुजरेगी आपका उस वक्त का मैसेज होगा। सो, शुरुआत से पहले मैं हमेशा आपसे कहती हूँ कि कार्ड्स पॉसिबिलिटीज़ बताते हैं, आपकी फाइनल Destination सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है, सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है कि फाइनली आपकी लाइफ में क्या होना है। इसलिए आप लोगों ने अपने दिल और दिमाग को ओपन रखकर इस रीडिंग को देखना है। इसके अलावा मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, थैंक यू सो मच आप सब लोगों के प्यार और सपोर्ट के लिए। I truly deeply appreciate each one of you and I love you all. So अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर, आपने भी इसको सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है। पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा और share भी कर दीजिएगा। सो, अब हम स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग और सबसे पहले ओवरऑल एनर्जी देखेंगे आपके कनेक्शन की। सिक्स कार्ड्स होंगे ओवरऑल एनर्जी के लिए। सो, सबसे पहले हमारे पास है family issues, pause, emotions, hope, cloudy and restless. So बहुत क्लियर है हमारे पास मैसेजेस। हो सकता है आपके पर्सन फैमिली इश्यूज़ हैं, उनके बहुत से रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं फैमिली की, जिसकी वजह से वो uh, आपके साथ इस रिलेशनशिप में नहीं आना चाह रहे हैं या वो नहीं हैं आपके साथ, और आप लोगों का कनेक्शन इस वक्त पॉज में है, चीज़ें बहुत ज़्यादा अनक्लियर हैं, कंफ्यूजन है और इस वक्त आप मे बी एक काफ़ी ज़्यादा इमोशनल स्टेट में हैं, आपके इमोशंस बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व्ड हैं इस सारी सिचुएशन में और आपके अंदर एक होप है, बट साथ साथ आप थोड़े से बेचैन भी हैं। सो ये सारी सिचुएशन आपके लिए बहुत ज़्यादा, आपको बहुत ज़्यादा रेस्टलेस कर रही है, बेचैनी है आपके अंदर कि आखिर क्या होगा, आप कंफ्यूज्ड हैं कि क्या ये इंसान कभी आपसे प्यार करेंगे या नहीं। आपके दिल में कहीं ना कहीं एक होप है कि शायद ये इंसान कभी आपसे प्यार करेंगे। सो, देखते हैं कि ये इंसान डीप डाउन आपके लिए फ़ील क्या करते हैं, क्या उन्हें आपसे प्यार है, चाहे वो आपसे नहीं कहते हैं, वन साइडेड है आपकी ये सिचुएशन, क्या उनके दिल में आपके लिए प्यार है या नहीं। लेट्स सी. और अगर है तो क्यों छुपाते हैं, लेट्स सी ये इंसान आपसे प्यार करते हैं या नहीं।
सो, सबसे पहले हमारे पास है king of wands, the lovers, six of pentacles, knight of swords, bottom of the deck पर हमारे पास है फाइव ऑफ वॉन्ड्स। ओके, एक बड़ा इंटरेस्टिंग मैसेज आ रहा है। सबसे पहले star signs Aries, Leo, Sagittarius, Libra, Gemini, Aquarius, Taurus, Virgo, Capricorn. लेकिन मैं हमेशा आपसे ये कहती हूँ कि आपने एनर्जी पे फोकस करना है, स्टार साइंस को लेकर आपने परेशान नहीं होना है, और अगर एनर्जी आपसे मैच करती है तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है। सो, ये इंसान, इनके दिल में आपके लिए प्यार है या नहीं? आई फील कि जैसे इनकी ज़िंदगी में कोई और है मे बी, जिसको अभी उन्होंने रिलीज़ करना है, जिसको अपनी ज़िंदगी से उन्होंने निकाला नहीं है, या यूँ कह लें कि ये इंसान इन्होंने आपको भी रखा हुआ है, आपको मिक्स्ड सिग्नल्स देते रहते हैं, और कोई और भी है इनकी ज़िंदगी में। मुझे कोई और भी नज़र आ रहा है, और यही वजह है कि शायद वो आपके साथ कन्फेशन नहीं कर रहे हैं, आपके साथ आगे नहीं बढ़ रहे हैं, बिकॉज़ और ऑप्शंस को भी एंटरटेन कर रहे हैं। लिटरली कुछ लोगों के लिए मुझे ये नज़र आ रहा है। सो, अगर आपको लगता है ये आपकी सिचुएशन नहीं है तो फिर आज की रीडिंग आपकी नहीं होगी। सो, बाकियों के लिए आई डू फील कि इनके दिल में आपके लिए फीलिंग्स हैं, बड़ी इंटेंस पैशनेट एनर्जी है, थोड़ी लस्ट भी नज़र आ रही है। मैं ये नहीं कहूँगी कि इट्स ट्रू लव और ये और वो, बड़े इंटेंस फीलिंग्स हैं, पैशन है आपके लिए। और ये इंसान कमिटमेंट से भागते हैं, ये इंसान कमिटमेंट से डरते हैं, ज़िम्मेदारी लेने से डरते हैं, उसके लिए रेडी नहीं हैं, इक्वली चलने से डरते हैं, फेयर नहीं हो सकते हैं आपके साथ। यही वजह है कि ये इंसान आपके साथ रिलेशनशिप नहीं बना रहे, कन्फेस नहीं कर रहे हैं, बिकॉज दे नो कि जिस दिन उन्होंने कन्फेस कर लिया उन्हें ज़िम्मेदारी लेनी पड़ेगी। उस दिन से फिर आप उनसे सवालात करेंगे, उस दिन से आप उनकी हर चीज़ उनसे पूछेंगे, और वो इसके लिए रेडी नहीं है। मुझे सिंपली ये नज़र आ रहा है कि ये कोई ऐसे इंसान हैं जो आज़ाद रहना चाहते हैं, जिनसे आप डील कर रहे हैं, वो रिलेशनशिप में बंधना नहीं चाहते हैं, वो ज़रा आज़ाद रहना चाहते हैं, वो अपनी सारी ऑप्शंस खुली रखना चाहते हैं। वो आप में इंटरेस्टेड ज़रूर हैं और आपको देखकर बहुत एक्साइटेड भी होते हैं, बहुत पैशन भी है उनके अंदर आपके लिए, बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन है उनके दिल में आपके लिए, और कुछ रोमांटिक फीलिंग्स भी हैं। लेकिन ये इंसान कन्फेस नहीं करना चाहते, बताना नहीं चाहते हैं, बिकॉज़ वो बंधना नहीं चाहते हैं। सो आप किसी ऐसे इंसान से डील कर रहे हैं जो नॉन कमिटल है, ये इंसान कमिट नहीं करना चाहते हैं, ये इंसान थोड़े से फ्लर्टेशियस भी हो सकते हैं और फ्लर्ट करते हैं और लोगों के साथ भी। ये नहीं मैं कहूँगी कि वो मे बी और लोगों के साथ उनके और ताल्लुकात भी हैं, ये नहीं मैं कहूँगी। किसी के लिए ये भी हो सकता है, स्पेसिफिक मैसेज है। सो, अपनी इंटुइशन से कनेक्टेड रहिए, जो मैसेजेस आपको लगता है आपकी इंटुइशन को फॉलो करें। अगर आपके लिए ये मैसेज है तो आपको फील होगा।
सो, uh, मुझे ये नज़र नहीं आ रहा कि वो कुछ गलत कर रहे हैं। I just feel के वैसे ही बातें करते हैं, फ्लर्टेशियस बातें, और लोगों से फ्लर्ट करते हैं ये इंसान, या उनकी नेचर में है ये थोड़ा सा फ्लर्ट किस्म की उनकी नेचर है, हो सकता है। तो ये चीज़ आपके लिए पेनफुल हो सकती है हमेशा हमेशा, जब तक आप इस कनेक्शन में रहेंगे। और अगर आम, आपको लगता है कि अगर कनेक्शन बन जाएगा और आप ये चीज़ें बर्दाश्त कर लेंगे, ऑब्वियसली ये तो आपकी फ्री विल है कि आप रहना चाहते हैं या नहीं उनके साथ। सो इस वक्त ये इंसान नहीं करना चाह रहे हैं, कमिट नहीं करना चाह रहे, भागते हैं कमिटमेंट से, ये इंसान भाग रहे हैं कमिटमेंट से और लड़ना नहीं चाहते, बहस नहीं करना चाहते, कन्फ्रंटेशन नहीं चाहते। वो नहीं चाहते कि आप उनसे सवाल भी करें कि उन्हें आपसे प्यार है या नहीं, बड़े अनकंफर्टेबल हो जाएंगे। अगर आपने उनको कन्फ्रंट किया है, आपने उनसे पूछ लिया है डायरेक्टली कि उन्हें आपसे प्यार है या नहीं, वो इस रिलेशन को कहाँ लेकर जाना चाहते हैं, अगर आपने उनसे पूछ लिया है, मुझे नहीं लगता कि उन्होंने आपको कोई पॉजिटिव जवाब दिया है, बिकॉज़ ये इंसान कन्फ्रंट नहीं करना चाहते हैं इस मामले पर आपको, ये आपसे डिस्टेंस मेंटेन करेंगे अगर आप इनको कन्फ्रंट करेंगे इस बात पर। सो ये इंसान नॉन कमिटल हैं फ़िलहाल, आ, किसी भी रिलेशनशिप में नहीं जाना चाहते। आ, ऐसा नहीं है कि आप में कोई कमी है या वो आपको रिजेक्ट करें, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये उनकी नेचर है, वो कहीं पर भी कमिट नहीं करना चाह रहे हैं, वो सिर्फ आज़ाद रहना चाह रहे हैं। एंड येस, आपके साथ दोस्ती इंजॉय करना चाहते हैं, आपके साथ अच्छा टाइम बिताना चाहते हैं। और ऐसे इंसान के साथ अगर आप चलना चाहते हैं, आपको बहुत ज़्यादा केयरफुल रहना पड़ेगा, हेल्दी बाउंड्रीज सेट करके चलना पड़ेगा। कोशिश कीजिएगा कि आपका कोई एडवांटेज ना ले सके। सो, अगर आप डील कर रहे हैं इस तरह के किसी इंसान से जो नॉन कमिटल हैं, सो बाद में ताकि आपको पछताना ना पड़े, बाद में आपको ऐसा फील ना हो कि किसी ने आपका फ़ायदा उठाया है या यूज़ किया है। सो बेहतर है कि आप अभी से हेल्दी बाउंड्री सेट करके चलें। सो आई फील के ये इंसान आपके लिए फ़ील तो करते हैं passion, attraction, but not ready, ready नहीं है ज़िम्मेदारी के लिए। लेट्स सी क्या कभी रेडी होंगे या नहीं। हम ये देख लेते हैं कि अगले दो तीन महीने में इनकी फीलिंग्स क्या होंगी, क्या ये सेम इसी तरह से होंगे या चेंज होगी कोई सिचुएशन अगले एक दो महीने में, in the near future. So इस पर है केयरिंग कनेक्शंस नंबर फोर्टीन, और फिर है हमारे पास यिन एंड यांग नंबर 22 है इसका। सो आई डू फील कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन है। आई डू फील कि आप दोनों एक दूसरे को बहुत ज़्यादा कॉम्प्लीमेंट करते हैं। आई डू फील कि आप लोग पावर कपल बन सकते हैं, एक दूसरे की केयर भी करते हैं, बट ये इंसान कंट्रोल करते हैं अपनी इन फीलिंग्स को। अगेन ये इंसान आज़ाद रहना चाहते हैं, लेकिन मुझे लग रहा है कि ये कनेक्शन थोड़ा सा डीप हो रहा है अगले दो तीन महीनों में। मुझे लग रहा है कि इनके दिल में आपके लिए केयर बढ़ रही है। उनको ये धीरे धीरे रियलाइज़ हो रहा है कि जैसे आप उनको कंप्लीट करते हैं। I don't know ये कैसे हो रहा है, बट उनको फील हो रहा है, वो इमोशनली इन्वॉल्व होते हुए नज़र आ रहे हैं आपके साथ इस कनेक्शन में। लेट्स सी और क्या हो सकता है। ये पॉजिटिव इंडिकेशन है। सो आई ऑल्सो फील कि आप दोनों एक दूसरे से बहुत डिफरेंट हैं, बिल्कुल एक दूसरे के ऑपोजिट हैं, लेकिन स्टिल एक दूसरे को बहुत ज़्यादा कॉम्प्लीमेंट करते हैं with this yin and yang. And I also feel कि आपके पर्सन बहुत ज़्यादा इवॉल्व्ड नहीं हैं जितने आप इवॉल्व्ड हैं, वो इतने ज़्यादा ना स्पिरिचुअल हैं, उन वो बिल्कुल और टाइप के हैं, बहुत डिफरेंट हैं। So we have patience and blossoming abundance, ये है नंबर सिक्सटीन और ये है number three. So I also feel कि हो सकता है कि अगले दो तीन महीनों में भी ये इंसान आपसे यही कहेंगे कि लेट्स जस्ट बी फ्रेंड्स, मुझे आपकी परवाह है, I like you as a friend, I love you as a friend. वो आपसे ये कहेंगे। आ, वो आपसे ये भी कहेंगे कि उन्हें आपकी कंपनी में अच्छा लगता है, वो अच्छा फील करते हैं, but you have to be patient. वो आपसे ये कहेंगे कि मैं अभी रेडी नहीं हूँ। आई रियली फील कि जैसे ये इंसान में भी क्लियरली आपसे ये बात कहेंगे कि वो रिलेशनशिप के लिए रेडी नहीं है, वो आपके साथ दोस्त बन के फ़िलहाल चल सकते हैं और आपको उनके साथ पेशेंट रहना पड़ेगा। दे डोंट नो कि फीलिंग्स डेवलप हो भी सकती हैं, रिलेशन बन भी सकता है, बट वो आपसे कोई वादा नहीं कर सकते हैं। मे बी ये क्लियरली वो आपसे ये कहेंगे। और वैसे आपके लिए ये मैसेज आ रहा है कि हाँ, अगर आप चाहते हैं उनके साथ रिलेशनशिप बनाना तो आपको पेशेंट रहना होगा। कन्फ्रंट करने में कोई फ़ायदा नहीं होगा आपको। अगर आप उनसे सवाल करेंगे उनकी फीलिंग्स को लेकर, वो कभी आपको अच्छा जवाब नहीं देंगे। आप टाइम पर छोड़ दें, उनके साथ दोस्ती अच्छी बनाए रखें, वक्त के साथ फीलिंग्स डेवलप होंगी और वो ख़ुद आपसे <clears throat> कन्फेस करेंगे अगर तो फीलिंग्स डेवलप हो गई। और उनके बारे में आप ऑब्वियसली कुछ नहीं कर सकते बिकॉज फोर्सफुली ऑब्वियसली हम किसी के दिल में फीलिंग्स नहीं डाल सकते हैं। सो आपको टाइम पर छोड़ना पड़ेगा, आपके पास और दूसरा कोई ऑप्शन नहीं सिवा इसके कि आप टाइम पर छोड़ दें इस रिलेशनशिप को और पेशेंट रहें। और ये आपके लिए चैलेंजिंग हो सकता है, होगा, बल्कि अभी भी चैलेंज है आपके लिए ये, बिकॉज आप प्यार में हैं और वो नहीं हैं।
वो नहीं आपकी फीलिंग्स को उस तरह से ले रहे जिस तरह आपके दिल में फीलिंग्स हैं। यही चैलेंजिंग है आपके लिए, बट अगर आप चाहते हैं कि एंड रिजल्ट्स अच्छे हों, आपको फ़ायदा हो, ये इंसान आपसे प्यार करें उतना ही जितना आप करते हैं, तो आपको पेशेंट रहना होगा, क्योंकि यहाँ पर पॉसिबिलिटी है अबंडेंस की, यहाँ पर पॉसिबिलिटी है रिलेशनशिप मजबूत होने की, रिलेशनशिप बनने की पॉसिबिलिटी तो यहाँ पर है कि रिलेशनशिप बन सकता है, बट आपके एंड से बहुत ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज़ होना होगा, आपके एंड से बहुत ज़्यादा इंतज़ार है। सो, अगर आप उस सारी चीज़ों के लिए रेडी हैं तो फिर तो हो सकता है। We have by the book number 11 and then happy happy number 26। So I really feel again वही मैसेज क्लियरली हमारे सामने आ रहा है कि ये इंसान आपसे कहेंगे कि वो आपके साथ फेयर होना चाहते हैं, वो आपको कोई फॉल्स होप नहीं देना चाहते, आपको लीड नहीं करना चाहते हैं उस रास्ते पर जिसका उन्हें ख़ुद भी कंफर्म नहीं है कि क्या होगा आगे, right. So with the by the book literally ये इंसान आपके साथ फेयर होना चाहते हैं, and with this happy happy they really want कि आप ज़िंदगी में खुश हों, दे रियली वांट कि आप आपके लिए वो अच्छा ही चाहते हैं, आपके लिए वो चाहते हैं कि अच्छा हो, आप खुश हों जहाँ भी हों। ये इंसान आपसे यही कन्वे करेंगे। अगले 2-3 महीने में भी मुझे अभी फ़िलहाल आप लोगों की ये सिचुएशन नज़र आ रही है, ये इंसान आपकी खुशी चाहते हैं, दे रियली वांट कि आप खुश रहें, और ऑब्वियसली वो आपसे ये कहेंगे कि आपके साथ उनको खुशी मिलती है, but they are not sure, अभी वो रेडी नहीं है, बिल्कुल भी रेडी नहीं है, आज़ाद रहना चाहते हैं फ़िलहाल। <clears throat> बट हाँ, वो आपसे ये कहेंगे कि वो आपकी कंपनी में बहुत खुशी महसूस करते हैं, आपके साथ वो एक स्पेशल फ्रेंडशिप महसूस करते हैं, उन्हें खुशी होती है आपके साथ। सो वो आपको अपने एज अ फ्रेंड अपनी ज़िंदगी में रखना चाहते हैं, और एज अ फ्रेंड क्या उनके दिल में आपके लिए रोमांटिक फीलिंग्स भी हैं, अट्रैक्शन भी है। वो मिक्स्ड मैसेजेस दे रहे हैं इस वक्त आपको, लेकिन वो आपको बताना नहीं चाह रहे हैं कि उन्हें आपसे प्यार भी है। सो ये इंसान थोड़े से चालाक भी हैं, आई फील <laughs> थोड़ा सा मैनिपुलेट भी करें सिचुएशन को। आपको फील होता होगा कि इनके दिल में आपके लिए फीलिंग्स हैं, पैशन है, अट्रैक्शन है, तो फिर क्यों अपना लव कन्फेस नहीं कर रहे हैं, क्यों आपको इस तरह इधर उधर मिक्स्ड मैसेजेस देते रहते हैं, सिग्नल्स देते रहते हैं जैसे प्यार है, और फिर बाद में कह देते हैं, जब कन्फ्रंट आप करते हैं तो कह देते हैं बस फ्रेंडशिप है। सो थोड़ा मैनिपुलेट कर रहे हैं वो आपको इस वक्त, इसमें कोई शक नहीं है, बट आपको भी बहुत ज़्यादा केयरफुल रहकर इनके साथ चलना होगा, हेल्दी बाउंड्री सेट करके। आपसे अगर वो थोड़ा सा फ्लर्ट करने की कोशिश करते हैं, आप उसको मजाक में उड़ा दिया करें, सीरियस ना लिया करें, ताकि इनको भी पता चले कि आपकी भी हेल्दी बाउंड्रीज़ हैं। तो ये भी एक टिप मैं आपको दे रही हूँ, अगर आप अभी तक ये रीडिंग देख रहे हैं। जब वो आपके साथ फ्लर्टेशियस होते हैं, आपने मजाक में, लाइट वे में उस बात को इग्नोर करना है या उस पर कोई जोक कर दिया करें, आप सीरियस ना लिया करें।
ताकि उनको भी पता चले कि अगर उन्होंने कोई बात करनी है तो उनको सीरियसली आपसे करनी होगी। So we have stay optimistic about your love life and very soon. So इन दोनों कार्ड्स का मतलब ये है कि आप अपनी लव लाइफ के बारे में पॉजिटिव रहें। बहुत जल्द ये इंसान डिसाइड कर लेंगे कि इन्हें क्या चाहिए। जैसे इस कार्ड के ऊपर लिखा हुआ है clearly decide what you want so that it comes to you now, और इसमें लिखा है positive thinking and faith will bring you romance. So I feel कि ये इंसान बहुत जल्दी वेरी सून डिसाइड कर लेंगे कि इन्होंने आपके साथ चलना है या नहीं। एंड I feel कि वो यही डिसाइड करेंगे कि वो आपके साथ चलना चाहते हैं। मे बी वो आपसे एटलीस्ट ये ज़रूर कहेंगे कि गिव मी सम टाइम, अभी आई एम नॉट रेडी। हो सकता है कि बड़े ड्रामेटिकली आप लोगों का कनेक्शन चेंज हो जाए, हो सकता है कि ये इंसान एकदम से इतने कमिटेड हो जाएं आपके साथ, इतना प्यार दें आपको कि आप हैरान हो जाएं। हू नोज़, कुछ भी हो सकता है। ऐसा हो सकता है कि इनकी पर्सनालिटी में एकदम से ये चेंज आए, बट ये चेंज तभी आ सकता है कि जब आप पेशेंट रहेंगे। पॉसिबिलिटी है, पॉजिटिव रहें, फेथ रखें अपनी सिचुएशन पर, पेशेंट रहें और उनसे सवालात मत करें उनकी फीलिंग्स के बारे में, फिर ये कनेक्शन डीप हो सकता है। सो लेट्स सी आपके लिए क्या गाइडेंस आ रही है। सो इस कार्ड के, ओ गॉड, सरेंडर, यही बात मैं आपसे अभी कर रही थी। At times, we must surrender the old before something new can enter our lives. Let go and all will work out. So आपको सरेंडर करना होगा, surrender to the divine. Faith रखें कि चीज़ें अनफोल्ड होंगी आपके हक में, आपके लिए अच्छा ही होगा जब भी होगा। सो फेथ रखें, क्योंकि you have nothing to lose, इसलिए आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इसमें की पॉइंट ये है, क्योंकि आपको किस बात का डर है? एक इंसान को आपने हासिल किया ही नहीं, उसके प्यार को आपने हासिल किया ही नहीं, तो आपको डरना किस बात का? जस्ट सरेंडर, राइट? अगर आप बैठकर सोचेंगे ध्यान से, प्यार देने वाले आप हैं, अटेंशन उनको देने वाले आप हैं, अवेलेबल उनके लिए हमेशा आप हैं, तो खोएगा कौन? वो खोएंगे, आप कुछ भी नहीं खोएंगे, राइट? सो आप सरेंडर कर दीजिए। Next is reflection. Give each other some space at the moment. Trust and have faith that all will work out for the best. Wow, will work out, work out for the best. Positive thinking. Wow, सारे कार्ड्स में आपके लिए एक ही मैसेज आ रहा है, सरेंडर कर दीजिए और सब कुछ बेहतरीन होगा आपके लिए, बहुत अच्छा होगा। और एक दूसरे को स्पेस दें, फेथ रखें, ट्रस्ट रखें अपनी सिचुएशन पर। आपके लिए यही गाइडेंस आ रही है। Let's see two more cards, two more cards.
We have meditation brings answers and then if you believe. Again वही मैसेज आ रहा है, ट्रस्ट, फेथ और बिलीव। अगर आप बिलीव करेंगे तो आपकी सिचुएशन ठीक होगी। और मेडिटेट करें, आपको इनकरेज कर रहे हैं आपके एंजल्स। रिलैक्स करें, मेडिटेट करें, उससे आपको अच्छा फील होगा, <clears throat> आपकी इंटुइशन स्ट्रांग होगी, आप स्ट्रांग होंगे। <clears throat> एक्सक्यूज़ मी। सो अब हम आपके येस एंड नो क्वेश्चन पर आने लगे हैं। आप फोकस रखिएगा अपने क्वेश्चन पर, साथ हम आपके लिए लेटर्स और नंबर्स देखेंगे। आपका नेम इनिशियल आ सकता है, आपके पार्टनर का आ सकता है, किसी का पूरा नाम आ सकता है, life path number, house number, car number, कुछ भी। सो देखते हैं कि हमारे पास क्या आता है। सो शुरू करते हैं आपके येस एंड नो से। लेट्स स्टार्ट। हमारे पास है N J I seven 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 C. So आपका आंसर है definitely it's a big yes. फिर है G S B X F T D F two three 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 L K number six number nine S J C eight U S H U V E F number one A A X I P R W C T N Z L R G E N D and M C and B. So ये आपके लेटर्स और नंबर्स हैं, देख लीजिए कैसे आपसे रेजोनेट करते हैं। और ये आपकी रीडिंग थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा, पसंद आया, मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, share कीजिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सो जाते जाते मेरी हमेशा आपके लिए दुआ होती है कि आप अपनी ज़िंदगी में जो भी मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, न्यू लव, ट्रू लव आपकी ज़िंदगी में ज़रूर मैनिफेस्ट हो और ज़रूर होगा, क्योंकि you are worthy of love and you are lovable. अपने आप को ये ज़रूर बताया करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। I will see you in my next video. Till then, love you lots, bye bye.